हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। तो लास्ट टॉपिक में हमने 1.5 की एक्सरसाइज पढ़ा था, जहां पर हमने कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट और डी मॉर्गन लॉ के बारे में पढ़ा था। तो आज हम लोग उससे एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, जो चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी हैं उसका जनरल लाइफ में यूज़ करना सीखेंगे। आप समझ रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि किसी के पास इतना वो है, किसी के पास इतना वो है, तो उसके पास क्या होगा, ऐसे रिजल्ट, मतलब जो जनरल लाइफ में आप यूज़ कर सकते हैं, अब हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। आप समझ रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई एक सेट है, ए के पास इतने एलिमेंट है, मतलब ए के पास नंबर ऑफ एलिमेंट इतने हैं, बी के पास नंबर ऑफ एलिमेंट इतने हैं, तो इसके पास कितने होंगे। किसी को ये पसंद है, किसी को ये पसंद नहीं है, तो उसे क्या पसंद होगा, मतलब ऐसी चीज़ें। तो उन्हें पढ़ेंगे सेट से आपस में रिलेट करके। कोई दिक्कत है तो उन चीज़ों के बारे में पढ़ना है, तो वहाँ पे जो रिजल्ट मिलेगा उसे करेंगे हम। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। तो यहाँ पर एक रिजल्ट आता है, एक रिजल्ट आएगा, क्योंकि आप आगे बढ़ जाएंगे, नंबर्स के ऊपर काम करेंगे कि मतलब जैसे नंबर, अब आप कार्डिनैलिटी के ऊपर काम करेंगे, जो भी चीज़ें पढ़ेंगे वो कार्डिनैलिटी में आएंगी कि इसकी कार्डिनैलिटी इतनी है, इसकी कार्डिनैलिटी इतनी है। कार्डिनैलिटी मतलब समझ रहे हैं ना, नंबर ऑफ एलिमेंट, इसके <clears throat> number of element इतने हैं, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट इतने हैं, तो इसके कितने होंगे, तो वो रिजल्ट पढ़ेंगे। तो मान लीजिए अगर आपको कहीं पर भी अगर कार्डिनैलिटी निकालना पड़े n(AUB) का, आप समझ रहे हैं, मैं इसको कार्डिनैलिटी जगह जगह ना बोल के एन एन बोलूँगा, वरना प्रोनाउंसिएशन करने में दिक्कत होगी। तो अगर कहीं पर भी आपको n(AUB) निकालना पड़ेगा तो इसका मतलब होगा n(A) plus का n(B) minus का n(A intersection B। ये पहले मैं रिजल्ट लिख देता हूँ, फिर उसके बाद समझाऊंगा भी आपको। तो मैंने रिजल्ट यहाँ पर लिख दिया, अब समझाता हूँ कि कहीं पर भी अगर n(AUB) था तो बराबर होगा n(A) plus का n(B) minus n(A intersection B। ये रिजल्ट कहाँ से आया, तो क्योंकि वो चीज़ आपको पता होना चाहिए, वरना फिर ये तो रट्टाफिकेशन वाली बात आ जाएगी। तो देखिए उसे क्या करना पड़ेगा। और मेरी हर वीडियो में जो भी मैं चीज़ आपको पढ़ा रहा हूँ उसमें उसका मतलब ज़रूर समझा रहा हूँ कि वो चीज़ कैसे आ रही है, कहाँ से आ रही है, वरना फिर नॉर्मली तो ये सब तो किताब में लिखा ही हुआ है। अगर आप इसको अगर पढ़ेंगे सीधा तो उसको ज़्यादातर कोशिश करिए कि उसको समझने की कोशिश करिए, उसको समझ के पढ़ने की कोशिश करिए, तो आपको कहीं दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि समझ के पढ़ने से क्या होता है कि मान लीजिए आपको कल को कहीं पर कोई नई क्वेश्चन मिल जाता है, कोई नई प्रॉब्लम मिल जाती है, नया क्वेरी मिल जाता है, तो आप उस अगर आपको वो चीज़ें समझ आती हैं तो फिर आप उसे कर सकते हैं। वरना फिर अगर आप वही रटते हैं, अगर आप वही रट्टू तोता बनते हैं, तो फिर उस क्वेरी को करने में, उस नई प्रॉब्लम को करने में दिक्कत आ सकती है। आपको समझ आए? तो रिजल्ट देखिए, यहाँ पर ए और बी दो सेट की बात आ रही है, तो मैं वेन डायग्राम से अगर आपको समझा दूँ तो जैसे मान लीजिए ये पूरा का पूरा यूनिवर्स होगा, आप समझ सकते हैं, ये सेट ए है और ये सेट बी है, तो ये वाला सेट ए और ये वाला सेट बी है। तो क्या करना है, ए यूनियन बी लेना है। ए यूनियन बी लेने का मतलब सारा का सारा ए भी ले लेना है और सारा का सारा बी भी लेना है, दोनों को आपस में कंबाइन करके लिखना है। तो यहाँ पर भी ए यूनियन बी लेने का मतलब है कि ये ए वाला सारा का सारा ले लेना है और ये बी वाला भी सारा का सारा ले लेना है।
ये वाला, ये आपको समझ आया? मतलब ये ए वाला भी आपने सारा ले लिया और ये बी वाला भी आपने सारा ले लिया, तो कोई दिक्कत तो नहीं है। ए वाला सारा ले लिया मतलब NA, आपको समझ आया। फिर ये ए वाला सारा ले लिया मतलब NA, फिर ये बी वाला सारा ले लिया मतलब NB। लेकिन अब ध्यान से देखिए, अगर आपने ए वाला सारा लिया होगा तो ये बीच के एलिमेंट तो अपने आप आ गए होंगे, क्योंकि ये ए तो ए में है ही है, मतलब ये बीच के एलिमेंट अपने आप आ गए होंगे। अगर आपने सारा का सारा ये ए लिया होगा तो ये सारा का सारा ए लेने पर ये बीच वाली कंडीशन तो आई होगी, ये आपको समझ आया। फिर उसके बाद जब आपने सारा का सारा बी लिया तो ये बीच वाली कंडीशन एक बार फिर से आ गई, ये वाली, क्योंकि आप पहले सारा ए ले रहे हैं, पूरा कंप्लीट ए ले रहे हैं। कंप्लीट ए लेने का मतलब ये ए जो ये बीच वाला पॉइंट था आपका, जो है कॉमन पॉइंट था, वो आ रहा है। फिर उसके बाद फिर से आप जब कंप्लीट भी ले रहे हैं तो ये दोबारा से आ जा रहा है। दोबारा से आ जाने का मतलब ये तो सेटिस्फाई सेट के साथ कंडीशन नहीं सेटिस्फाई नहीं होती, और जब सेटिस्फाई नहीं होती मतलब आपको उसे वो नेग्लेक्ट करना पड़ेगा। इसलिए आप क्या करेंगे कि जब आप इसे दोबारा राउंड करेंगे तो दोबारा राउंड करने पर जो बी में ये वाले एलिमेंट आ गए थे उन्हें आप सेपरेट कर देंगे, और ये कॉमन पॉइंट है, कॉमन पॉइंट का मतलब इंटरसेक्शन होता है, इसलिए आप क्या करेंगे कि ए इंटरसेक्शन बी को सेपरेट कर देंगे, क्योंकि आपने उसको दो बार ले लिया, एक बार ए के साथ लिया था तो ए इंटरसेक्शन बी आया ही था, ये आपको समझ आ रहा है। और फिर जब आपने इसे बी के साथ लिया तो ए इंटरसेक्शन बी दोबारा आ गया, क्योंकि बी के साथ मतलब बी की बाउंड्री देखिए, बाउंड्री जो है बी की वो यहाँ से जा रही है, इसका बॉर्डर ये वाला है, इसका बॉर्डर ये वाला होने का मतलब ये भी आ गया। और जब ये वाली कंडीशन भी आ गई तो फिर उसको तो आपको हटाना पड़ेगा, क्योंकि वो आप ए के साथ ले जा चुके हो। तो जब आप ए के साथ ले जा चुके हो इसलिए आपको क्या करा, आपने माइनस कर दिया ए इंटरसेक्शन बी। ये आपको समझ आया, क्योंकि आप ए सारा ले रहे हैं कंप्लीट और बी भी कंप्लीट ले रहे हैं, जिसमें ये वाली चीज़ें ए के साथ भी जा रही हैं और ये वाली चीज़ें बी के साथ भी जा रही हैं। तो एक बार ए के साथ ले जाओ, बी के साथ ज़रूरत नहीं है, या एक बार बी के साथ ले जाओ, ए के साथ ज़रूरत नहीं है, मतलब एक बार तो हटाना ही पड़ेगा ना, और एक बार जब हटाना पड़ेगा इसलिए आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया एन ए इंटरसेक्शन बी। ये आपको समझ आया। और ये वाले एन ए इंटरसेक्शन बी में अगर ये माइनस इस तरफ आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और अगर ये प्लस इस तरफ जाएगा माइनस, मतलब जनरली रिजल्ट से कहें तो आप इस जगह दोनों तरफ ऐड कर देंगे एन ए इंटरसेक्शन बी, तो यहाँ पर भी ऐड कर देंगे एन ए इंटरसेक्शन बी। आप समझ रहे हैं? मैं इसको मिटा देता हूँ डायग्राम को, फिर समझाता हूँ। अगर आप जनरली रिजल्ट कहेंगे, जो आगे हम लोग पढ़ते हैं ग्रुप वगैरह, उसमें क्या होता है कि आप ऐसे नहीं कह सकते कि ये माइनस इस तरफ जाएगा प्लस हो जाएगा, कोई आदमी थोड़ी ना है जो इधर से इधर जाएगा प्लस हो जाएगा। वहाँ पे क्या करना होता है कि आपको ये क्वांटिटी को हटाना है, तो ये क्वांटिटी हटाने के लिए उसका ही इन्वर्स, मतलब नेगेटिव है तो वही प्लस का एलिमेंट जोड़ दीजिए, जो एलिमेंट नेगेटिव है वही प्लस का एलिमेंट जोड़ दीजिए। तो ये माइनस का जब हटाएंगे आप तो क्या करना पड़ेगा, एन ए यूनियन बी इधर भी है, तो ये हटाने के लिए आपको ऐड कर देना पड़ेगा एन ए इंटरसेक्शन बी दोनों तरफ। तो ऐड करने पर यह मिल जाएगा एन ए प्लस का एन बी माइनस का एन ए इंटरसेक्शन बी, और प्लस का NA intersection B। ये आप समझ रहे हैं, आपने दोनों तरफ यही क्वांटिटी आपको, क्योंकि ये हटाना था तो ये हटाने के लिए आपने इसको दोनों तरफ क्या करा, ऐड कर दिया। तो ऐड करने पर ये वाली क्वांटिटी इससे तो कैंसिल हो जाएगी, तो कैंसिल होकर जीरो बचेगा। तो आपके पास सिंपल रिजल्ट आएगा N A union B plus का NA intersection B बराबर NA plus का NB। ये आपको समझ आया। और फिर जो ये NA union B है उसे यहाँ से हटाना पड़ेगा, तो हटाने के लिए क्या करेंगे, फिर से दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर देंगे NA union B। तो N A union B subtract करने पर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी माइनस NA union B लिखा हुआ तो वो माइनस वाले से प्लस वाला कैंसिल होकर जीरो बचेगा। फिर यहाँ पर भी सब्ट्रैक्ट करेंगे NA union B, मतलब दोनों तरफ NA union B subtract करने पर प्लस का ये वाला NA intersection B, आपने दोनों तरफ घटा दिया NA union B, तो यहाँ पर मिलेगा NA plus का NB minus का NA union B। ये आपको समझ आया। तो जो ये वाली एलिमेंट थी ये कैंसिल हो जाएगी, जीरो बचेगा। तो आपके पास रिजल्ट आ गया N A intersection B is equal to NA plus का NB और माइनस का NA union B। यहाँ तो कोई दिक्कत है? NA union B। तो ये वाला आपका रिजल्ट था। कहीं पर भी अगर आपको इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा तो क्या करना पड़ेगा, दोनों के दोनों एलिमेंट को जोड़ के उसमें से पूरा का पूरा यूनियन घटा दीजिए। ये आपको समझ आया, सिंपल रिजल्ट था। तो क्या, और वैसे भी जनरली अगर आप देखते तो ये माइनस इस तरफ आके प्लस हो जाता है और ये प्लस इस तरफ आके माइनस हो जाता है, उसको ऐसे बोला जाता है। तो अगर आपको कहीं पर भी NA union B निकालना पड़ेगा, इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, उसमें से आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे NA intersection B। और अगर आपको कहीं पर NA intersection B निकालना पड़ेगा, इसका मतलब है आप उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे NA union B, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये चीज़ आपको समझ आया, ये दो रिजल्ट था। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद थर्ड वाले रिजल्ट आता है। यहाँ पर पहले देखिए क्या थर्ड वाला रिजल्ट पहले मैं लिख देता हूँ। अगर आपको कहीं पर भी N A union B union C निकालना पड़ेगा, इसका मतलब NA plus का NB plus का NC minus का NA intersection B minus का NB intersection C minus का NC intersection A और प्लस का N A intersection B intersection C। ये रिजल्ट होता है। तो इसको भी देखिए वेन डायग्राम समझते हैं कैसे आया रिजल्ट। ये पूरा का पूरा ए, ये कंप्लीट बी और ये कंप्लीट सी, आप समझ रहे हैं। तो ए बी और सी, सबसे पहले क्या करना था, A union B union C लेने का मतलब है कि ए वाले को भी सारा कंबाइन कर लेना है, बी वाले को भी सारा कंबाइन कर लेना है और सी वाले को भी सारा कंबाइन कर लेना है। तो ए वाले को सारा कंबाइन करूंगा तो ये आ जाएगा, बी वाले को भी सारा कंबाइन करूंगा तो फिर से आ जाएगा, और सी वाले को भी सारा कंबाइन करने पर ये आ जाएगा। इसका मतलब देखिए जो ए वाले की बाउंड्री थी ये वाली, वो आपने ले लिया पूरा का पूरा, इसका मतलब NA पूरा ले लिया। फिर जो NB का मतलब, क्योंकि जब A union B union C ले रहे हैं मतलब ए वाला भी कंप्लीट लेंगे, बी वाला भी कंप्लीट लेंगे और सी वाला भी कंप्लीट लेंगे, तो ए वाला कंप्लीट ले लिया। फिर उसके बाद जब बी वाला कंप्लीट लेंगे तो ये बी वाले की बाउंड्री भी पूरी आ जाएगी, आप समझ रहे हैं, तो ये बी के एलिमेंट भी सारे आ गए। फिर उसके बाद ऐसे ही जब सी वाले भी लेंगे तो सी की बाउंड्री भी कंप्लीट हो जाएगी, मतलब सी वाले भी सारे लेंगे, तो इसका मतलब ए भी कंप्लीट ले रहे हैं, बी भी कंप्लीट ले रहे हैं और सी भी कंप्लीट ले रहे हैं। तो ए भी पूरा ले रहे हैं, एन बी भी पूरा ले रहे हैं और एन सी भी पूरा ले रहे हैं, इसका मतलब आप उससे ऐड कर रहे हैं। ये आपको समझ आया। लेकिन अब ध्यान से देखिए एक चीज़ कि जब आप ऐड कर रहे थे, मान लीजिए पहले ए और बी आप ऐड कर रहे थे, तो जब ए और बी को ऐड करने पर ये वाला जो लास्ट टाइम पढ़ रहे थे कि जो ये वाला पॉइंट था वो ए के साथ भी जाएगा, मतलब ये पूरा का पूरा जो इसके ये बीच में लिखा हुआ है ये पूरा का पूरा, ये पूरी की पूरी चीज़ वो क्या करेगी, ये पूरी की पूरी चीज़ जो मैंने बिल्कुल डार्क कर दी है वो क्या होगी, वो ए के साथ भी चली जाएगी और वो बी के साथ भी चली जाएगी, लेकिन जानी तो किसी एक के साथ थी, इसलिए आपने क्या करा, ए इंटरसेक्शन बी एक बार सेपरेट कर दिया, क्योंकि दो बार जा रही है जो कि पॉसिबल नहीं होगा, सेट एक्सेप्ट नहीं करेगा, इसका मतलब आपको उसे एक बार हटाना पड़ेगा, तो एक बार हटाने के लिए आपने उसको सेपरेट कर दिया एक बार, ये समझ आया। फिर वैसे जब ये ए और सी ले रहे थे तो ए और सी लेने पर जो ये वाली कंडीशन है, ये वाली, आप समझ रहे हैं, जो ये वाली कंडीशन है, ये वाली, जो ये वाली कंडीशन है, इसमें से जब आप ए ले रहे होंगे तो भी ये जाएगी और जब आप सी ले रहे होंगे तो भी ये जाएगी, मतलब ये वाली कंडीशन जो है इस ए के साथ भी जा रही है और ये वाली कंडीशन जो है इस सी के साथ भी आ रही है, तो दोनों जगह जा रही है, मतलब पॉसिबल तो नहीं है, तो एक बार आपको सेपरेट करना पड़ेगा, इसलिए आप घटा देंगे एन सी इंटरसेक्शन ए। वैसे जब बी और सी पे काम करेंगे तो जो ये वाले क्वान्टिटी है, जो ये वाला रिजल्ट है, आप समझ रहे हैं, ये वाला जो रिजल्ट है, ये वाला क्या हो रहा है, ये वाला रिजल्ट बी के साथ भी जा रहा है और यही वाला रिजल्ट सी के साथ भी जा रहा है, इसका मतलब दो बार जा रहा है, तो फिर से आप क्या करेंगे, उसे एक बार सेपरेट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप क्या कर रहे हैं कि जब इसको सेपरेट कर रहे हैं, मतलब एक बार क्वांटिटी सेपरेट कर रहे हैं, तो जो ये बीच वाला मिडल पॉइंट है वो हर जगह सेपरेट हो रहा है, वो ए वाले के साथ भी सेपरेट हो जा रहा है, वो बी वाले के साथ भी सेपरेट हो जा रहा है। जैसे देखिए ये वाला सेपरेट कर रहे थे तो ये वाले सेपरेट करने पर, मतलब जब आप ये पूरा का पूरा ए वाला कर रहे थे तो पूरा का पूरा ए वाला करने पर जो ये सिंपल इतना सा बीच का रिजल्ट था ये वाला, वो भी सब्ट्रैक्ट तो हो ही रहा है, ये समझ आया। और वैसे ही जब आप ये वाला कर रहे थे तो फिर से देखिए जब ये वाला रिजल्ट सब्ट्रैक्ट कर रहे थे फिर ये बीच वाला हो रहा है, और वैसे ही जब ये वाला रिजल्ट सब्ट्रैक्ट कर रहे थे फिर से ये बीच वाला रिजल्ट सब्ट्रैक्ट हो रहा है, इसका मतलब ये A intersection B intersection C bar bar subtract हो रहा है, इसलिए आपने क्या करा उसको ऐड कर दिया A intersection B intersection C, क्योंकि वो तो सब्ट्रैक्ट हो जा रहा है तो आप नेग्लेक्ट कर दे रहे हैं, और नेग्लेक्ट करने के लिए आप क्या करेंगे उसमें वो चीज़ ऐड कर देंगे, क्योंकि ये वाली चीज़ जब आप देखिए इसके साथ भी ए ए और बी के साथ, दोनों के दोनों के साथ है, ए और बी के साथ, इसका मतलब ये सब्ट्रैक्ट हो जा रहा है, समझ रहे हैं। फिर जब बी सी के साथ जा रहा था तो ये जा रहा है, और फिर सी ए के साथ बी वाली कंडीशन जा रही थी, तो ये तो आपको कहीं पर मिल ही नहीं रहा है, कहीं पर मिल नहीं रहा है, इसका मतलब ये तो आपको ले जाना पड़ेगा ना, और ले जाना पड़ेगा इसलिए आप A intersection B intersection C को ऐड कर देंगे। दोबारा रिपीट करता हूँ, ये वाली क्वांटिटी जब आप ए और बी को हटा रहे थे, मतलब आपने ए इंटरसेक्शन बी हटाया तो फिर ये वाली क्वांटिटी हट गई थी, क्योंकि ये पूरा का पूरा ये वाला रिजल्ट, ये पूरा का पूरा ए इंटरसेक्शन बी में आ रहा है, समझ रहे हैं। तो ये वाला रिजल्ट तो ऑटोमेटिकली हट जाएगा, समझ रहे हैं। तो ये रिजल्ट तो आपको बीच वाला कहीं मिला ही नहीं, मतलब ये बीच वाला ब्लैंक रह गया, बिल्कुल कहीं पर मिला ही नहीं आपको, कोई दिक्कत है, ये बिल्कुल ब्लैंक रह गया। फिर उसके बाद जब आप ए और सी पे काम कर रहे थे तो ये पूरा का पूरा सब्ट्रैक्ट कर दिया था, इस पूरे के पूरे को सब्ट्रैक्ट करने का मतलब ये बीच वाला तो ऑटोमेटिकली सब्ट्रैक्ट हो गया था, मतलब ये फिर से आपको नहीं मिला, आप समझ रहे हैं। वैसे जब आप बी और सी में सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, ये पूरा वाला सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, तो फिर से ये ऑटोमेटिकली हो गया था, मतलब ये आपको फिर से नहीं मिल पाया। तो पूरी की पूरी कंडीशन लेने के लिए बीच वाला तो लेना पड़ेगा ना, क्योंकि आपको तो ये वाला पोर्शन कहीं पर भी नहीं मिला, कहीं पर भी नहीं मिला, मतलब उसको आप एक बार ऐड कर दीजिए तो N A intersection B intersection C आ जाएगा। ये आपको समझ आया, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। तो ये इसका रिजल्ट था, समझ आएगा। मैं डायग्राम में टोक के फिर आगे बढ़ता हूँ। अब क्या करना पड़ेगा, जैसे मान लीजिए ये प्लस वाली कंडीशन फिर से वही करने के लिए वही करेंगे, एक बार सब्ट्रैक्ट करेंगे एक बार घटाएंगे, तो ये प्लस वाला इस तरफ जाके माइनस, माइनस इस तरफ लाएंगे तो प्लस हो जाएगा। तो ये प्लस का इस तरफ ये एक काम हो सकता है कि वैसे भी नॉर्मली रिजल्ट है कि अगर आपको कहीं पर N A intersection B intersection C निकालना पड़ जाएगा तो N A intersection B intersection C निकालने के लिए प्लस वाली कंडीशन आप इधर ले आएंगे तो माइनस हो जाएगी, और ये प्लस वाली कंडीशन इस तरफ जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, आप समझ रहे हैं। तो ले जाइए, ये प्लस का इस तरफ आएगा तो माइनस का N A intersection B intersection C बराबर ये सेम एन ए प्लस का एन बी प्लस का एन सी माइनस का N A intersection B minus का N B intersection C minus का एन सी इंटरसेक्शन ए, और ये वाली जो क्वांटिटी प्लस थी वो इस तरफ आएगी तो माइनस का N A union B union C। ये चीज़ आपको समझ आया। और जब ये क्वांटिटी आपको समझ आई तो देखिए यहाँ से माइनस हटाना पड़ेगा, तो माइनस हटाने के लिए क्या करेंगे, सब में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो ये माइनस हटाने के लिए सब में बोथ दोनों तरफ माइनस की मल्टीप्लाई कर दीजिए तो मिल जाएगा N A intersection B intersection C is equal to, ये जो माइनस होगी वो प्लस हो जाएगा, जो प्लस होगी वो माइनस, क्योंकि आप माइनस की मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा माइनस का एन ए, ये माइनस का एन बी, ये माइनस का एन सी, ये वाला प्लस का एन ए इंटरसेक्शन बी, ये वाला प्लस का एन बी इंटरसेक्शन सी, ये वाला प्लस का एन सी इंटरसेक्शन ए, और ये वाला हो जाएगा, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, क्या करा मैंने, ये प्लस का क्वांटिटी इधर लाए तो माइनस, और ये माइनस का क्वांटिटी इस तरफ लाए तो प्लस, ठीक चल रहा है। तो ये हमारे रिजल्ट आ गया, ये भी माइनस का हो गया। फिर माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये वाली क्वांटिटी प्लस, जो प्लस था वो नेगेटिव, जो नेगेटिव था वो प्लस, तो यहाँ पर आ जाएगा, ये क्वांटिटी नेगेटिव थी तो ये आ जाएगा प्लस का N A union B union C। ये चीज़ आपको समझ आया। इसका मतलब अगर आपको निकालना पड़ेगा A intersection B intersection C, तो पहले A union B union C, फिर उनको ऐड कर दीजिए सी के साथ ए के साथ, फिर उनको ऐड करेंगे बी सी के साथ, फिर उनको ऐड करेंगे ए बी के साथ, मतलब इन चारों को चारों को ऐड करके फिर आपको सेपरेट कर देना पड़ेगा एन सी एन बी और एन ए। ये आपको समझ आया। तो ये रिजल्ट था इंटरसेक्शन के लिए, जो कि इस वाली कंडीशन से ही आया है, और ये रिजल्ट था यूनियन के लिए, जो कि इसका प्रूफ भी था डायग्राम वाले से। मतलब अगर ये रिजल्ट आएगा तो इसमें एल्जेब्रिक लगा के इधर से उधर जाके आप ये वाला रिजल्ट भी ला सकते हैं। तो ये था आगे वाली जो हमारी एक्सरसाइज चलेगी 1.6, उसका थ्योरेटिकल पार्ट। अब अपने उसकी numerical portion पे आते हैं। तो इसमें कोई ज़्यादा थ्योरेटिकल पार्ट नहीं था, इसलिए दोनों का दोनों काम इसमें थ्योरेटिकल प्लस न्यूमेरिकल एक ही वीडियो में आ जाएगा। तो निकालिए अपना न्यूमेरिकल एक्सरसाइज नंबर 1.6 का क्वेश्चन निकालिए, क्योंकि थ्योरेटिकल पार्ट इसमें और कुछ नहीं था। ये आपको समझ आया? मिटो देते हैं इसे, रफ कर देते हैं। और निकालने से पहले बुक अपने सामने रख लीजिए, numerical portion पढ़ने से पहले आपको समझने में आसानी होगी। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़िए, कह रहा है if x and y are two set, x और वाई दो सेट हैं, सच that जहां पर n x is equal to 17, x की वैल्यू दी हुई है, नंबर ऑफ एलिमेंट जो x के पास है वो 17 है, नंबर ऑफ एलिमेंट जो y के पास है वो 23 है, एंड नंबर ऑफ एलिमेंट जो x union y के पास है वो 38 है। तो कह रहा है find n x intersection y, तो बताओ इंटरसेक्शन के पास क्या होगा। और आप जानते हैं कि जो इंटरसेक्शन वाले का फॉर्मूला होता है वो ये होता है, एन एक्स इंटरसेक्शन वाई वाले का फॉर्मूला, सबसे फर्स्ट वाला एन एक्स प्लस का एन वाई, नहीं ये सेकंड वाला था, एन एक्स प्लस का एन वाई माइनस का n x union y. Result तो आपका यही होता है, फर्स्ट वाले से ही हमने सेकंड वाला प्रूफ करा था जो कि रिजल्ट ये था। तो उसने कहा है नंबर ऑफ एलिमेंट एक्स के पास कितने हैं, 17 है, तो यहाँ पर आप 17 पुट कर देंगे। फिर प्लस का नंबर ऑफ एलिमेंट वाई के पास 23 है, तो यहाँ पर 23 पुट कर देंगे। और number of element x union y, मतलब एक्स के पास भी है और वाई के पास भी है, वो कितने हैं, 38 है। देखिए यहाँ पर 38 लिखा हुआ है, तो उसमें से आप 38 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा आपके पास 70 और 23 मिल जाएगा 40, और 40 में से 38 घटाने पर आपके पास इंटरसेक्शन के पास आ गया 2। ये समझ रहे हैं? तो एन एक्स इंटरसेक्शन वाई आपके पास is equal to आ गया 2 के बराबर। कोई दिक्कत थी? अब सेकंड रिजल्ट पर आइए, सेकंड क्वेश्चन पढ़िए।
कह रहा है if X and Y are two set, X और वाई दो सेट है, सच that जहाँ पर X union Y has 18 element, इस बार एक्स यूनियन वाई के पास कह रहा है 18 एलिमेंट है, X has 8 element, X के पास 8 एलिमेंट है, and Y has 15 element, Y के पास 15 एलिमेंट है, तो इंटरसेक्शन के पास क्या होंगे। तो आपको फिर से इंटरसेक्शन निकालना है, तो इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, एक्स और वाई जोड़ के उसमें से यूनियन घटाना पड़ेगा। तो सेकंड वाले क्वेश्चन में एन एक्स के पास देखिए लिखा हुआ है एक्स हैज़ 8 एलिमेंट, समझ रहे हैं, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट जो एक्स के पास है वो 8 है। तो सेकंड वाला रिजल्ट आपका आ जाएगा, एक्स का मतलब 8 है प्लस का नंबर ऑफ एलिमेंट जो वाई के पास से लिखा हुआ है वाई हैज़ 15 एलिमेंट, वो 15 है, तो यहाँ पर 8 प्लस का 15 कर देंगे और उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे जो उसने कहा है कि X union Y has 18 element सबसे शुरुआत में ही, तो उसमें से आप 18 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 15 और 8 ऐड करने पर आपको 23 मिलेगा, और 23 में से जब 18 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको यहाँ पर 5 रिजल्ट मिल जाएगा। ये आपको समझ आया, कोई दिक्कत थी? फिर उसके बाद थर्ड क्वेश्चन पढ़िए, कह रहा है in a group of 400 people, 400 आदमियों का ग्रुप है, उसमें से 250 can speak Hindi, जो 250 स्टूडेंट है वो हिंदी बोल सकते हैं, and 200 can speak English, और 200 आदमी जो है वो इंग्लिश बोल सकते हैं। How many people can speak both Hindi and English. इसका मतलब देखिए, बोथ हिंदी एंड इंग्लिश का मतलब जो हिंदी भी बोल सके और इंग्लिश भी बोल सके, दोनों की दोनों कंडीशन नेसेसरी है कि जो इंग्लिश हिंदी वाले भी होने चाहिए और जो इंग्लिश वाले भी, मतलब उसको देखिए उसको इंग्लिश बोलने भी आनी चाहिए और इसको हिंदी बोलनी भी आनी चाहिए। और ये काम तो इंटरसेक्शन में होता है ना, क्योंकि इंटरसेक्शन में वो ए के पास भी होता है बी के पास भी होता है, मतलब हिंदी भी बोल सकता है और इंग्लिश भी बोल सकता है। तो ये बोथ जो लगा हुआ है इसका मतलब इंटरसेक्शन है। और वैसे भी हिंदी और एंड इंग्लिश लिखा हुआ है, तो एंड का मतलब तो इंटरसेक्शन ही होता है पक्का, क्योंकि ये लिखा हुआ है देखिए बोथ हिंदी और उसके बाद एंड इंग्लिश, तो इसका मतलब वो इंटरसेक्शन ही पूछ रहा है। तो फिर से इंटरसेक्शन पूछने के लिए क्या कर रहा है, हिंदी के पीपल कितने हैं, 250 है, तो जब आपको फिर से जब आपको इंटरसेक्शन लगाना निकालना है तो इंटरसेक्शन के लिए फॉर्मूला तो ये आएगा कि जो एन एच इंटरसेक्शन हिंदी है, मतलब हिंदी इंटरसेक्शन इंग्लिश है, वो बराबर एन एच फिर प्लस का एन ई और उसमें एड सब्ट्रैक्ट कर देंगे एन एच यूनियन ई। आप समझ रहे हैं। तो उसने कहा हुआ है कि जो 250 पीपल है वो हिंदी बोलते हैं, तो N H is equal to 250 है। फिर उसके बाद कह रहा है एन ई, जो 200 can speak English, मतलब 200 पीपल ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं, तो ये 200 आ जाएगा और उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे एन एच यूनियन ई। अब ध्यान से देखिए यहाँ पर उसने specially N H union E नहीं दिया, इसका मतलब, लेकिन यहाँ पर देखिए कह रहा है in a group of 400 people, 400 आदमी का ग्रुप है, मतलब 400 आदमी का ग्रुप कुछ ना कुछ तो बोलता होगा ना, या तो वो हिंदी बोलता होगा या फिर वो इंग्लिश बोलता होगा। और यूनियन वाली कंडीशन भी तो यही कहती है कि या तो वो ये काम करता हो या तो वो ये काम करता हो, दोनों में से कोई ना कोई एक काम तो करता ही हो, और ये यही काम तो आपका यूनियन में भी आता है, आप समझ रहे हैं। इसका मतलब या तो वो ये वाली कंडीशन होगी या तो उसकी ये वाली कंडीशन होगी, दोनों में से कोई ना कोई एक कंडीशन तो होगी ही। तो कोई ना कोई एक कंडीशन होने का मतलब, और उसने 400 पीपल का ग्रुप दिया हुआ है, तो 400 पीपल या तो हिंदी बोलेगा या इंग्लिश बोलेगा, कोई ना कोई तो जरूर बोलेगा ना। इसका मतलब ये 400 जो है वो आपका यूनियन है। ये आपको समझ आया? तो आप उसमें से 400 सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो दोनों को ऐड करके क्या करेंगे, 400 सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ये आपको समझ आया? फोर्थ क्वेश्चन में कह रहा है if S and T are two set, S और टी दो सेट है जहाँ पर S has 21 element, N has 21 है, T has 32, N T 32 है, S intersection T has 11, तो यूनियन पूछ रहा है। इस बार इंटरसेक्शन दे दिया, यूनियन पूछ रहा है, तो आप जानते हैं यूनियन का formula N S union T बराबर हो जाएगा एन एस प्लस का एन टी माइनस का एन एस इंटरसेक्शन टी। तो आप तीनों के तीनों एलिमेंट, ये भी पता है, ये भी पता है, ये भी पता है, उसे उठा के रख दीजिए, तो ये तो हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहा है if X and Y are two set, X और वाई दो सेट है जहाँ पर X has 40 element, X के पास टोटल एलिमेंट 40 है, X union Y has 60 element, X union Y के पास 60 एलिमेंट है and X intersection Y has 10 element, तो वाई के पास पूछ रहा है, मतलब इस बार ये बीच का एलिमेंट पूछ रहा है। आपको अगर ये भी पता हो, ये भी पता हो और ये भी पता हो तो बीच का तो निकल ही जाएगा ना, तो वो तो सिंपल है। फिर कह रहा है in a group of 70 people, 70 आदमी का ग्रुप है, मतलब टोटल आदमी ग्रुप जो है वो 70 है, तो सारे के सारे लोग। 37 लाइक कॉफ़ी, जिसमें से 37 आदमी को कॉफ़ी पसंद है, 52 लाइक टी, जिसमें से 52 को चाय पसंद है, and each person like at least one of the two drinks, और हर आदमी को जो है दोनों के दोनों ड्रिंक में से कोई ना कोई एक चीज़ तो पसंद है। उसने एटलीस्ट वर्ड का यूज़ किया, तो एटलीस्ट का वर्ड का मतलब है कि या तो वो कम से कम चाय ही पसंद होगी या फिर उसे कॉफ़ी पसंद होगी, और दोनों की दोनों भी पसंद हो सकती हैं। क्वेश्चन समझ आया कि या तो उसे चाय पसंद होगी या फिर उसे कॉफ़ी पसंद होगी, लेकिन कुछ ना कुछ एक चीज़ तो पसंद है कि या तो कम से कम चाय पीता होगा तो भी काम चल जाएगा, कम से कम कॉफ़ी पीता होगा तो भी काम चल जाएगा, और दोनों का दोनों पिएगा तो काम चलेगा ही। आप समझ रहे हैं? तो उसने पूछा हुआ है how many people like both coffee and tea. फिर से रिजल्ट कह रहा है बोथ कॉफ़ी एंड टी, जिसको चाय भी पसंद हो एंड भी लगा हुआ है, और टी एंड का मतलब आप जानते हैं इंटरसेक्शन होता है। प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो भी बोथ कॉफ़ी एंड टी में जिसको चाय भी पसंद हो जिसको कॉफ़ी भी पसंद हो तो इंटरसेक्शन है, क्योंकि दोनों की दोनों चीज़ों की पसंद कर रहा है तो इंटरसेक्शन आएगा, मतलब इंटरसेक्शन पूछ रहा है। तो यहाँ पर चाय का कॉफ़ी का पसंद दिया हुआ है, मतलब एनसी दिया हुआ है आपको 37, एनटी भी 52 दिया हुआ है। रिजल्ट में NC is equal to 37 दिया हुआ है और NT is equal to 52 दिया हुआ है, और उसने ये बोला है कि हर एक आदमी को कुछ ना कुछ एक चीज़ तो ज़रूर पसंद है, दोनों भी पसंद हो सकते हैं लेकिन कम से कम एक चीज़ तो पसंद है। और टोटल आदमी कितने हैं, 70 पीपल, मतलब उन 70 के 70 आदमी को कुछ ना कुछ एक चीज़ तो कंफर्म पसंद है। आप समझ रहे हैं? कंफर्म पसंद होने का मतलब है कि या तो वो 70 आदमी कम से कम चाय ही पीते होंगे या फिर वो कॉफ़ी ही पीते होंगे, दोनों भी पी सकते हैं लेकिन चाय और कॉफ़ी वाली में से कोई ना कोई एक कंडीशन तो नेसेसरी है। तो इसका मतलब जो वो यूनियन बोल रहा है NC union T, वो आपके पास 70 है, तो आप इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं, ये भी पता है, ये भी पता है, ये सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, समझ आएगा, इंटरसेक्शन आ जाएगा।
फिर कह रहा है seventh question, in a group of 65 people, 65 people के ग्रुप में 40 लाइक क्रिकेट, 40 को क्रिकेट पसंद है, 10 like both cricket and tennis, 10 को क्रिकेट और टेनिस दोनों पसंद है। How many people like tennis only and not cricket, जिसको सिर्फ टेनिस पसंद हो क्रिकेट नहीं। इसका मतलब ध्यान से देखिए कि सिर्फ टेनिस खेलता हो क्रिकेट नहीं खेलता। इसका मतलब है टी तो लेना है लेकिन सी को नहीं लेना, टी को लेना है सी को नहीं लेना, इसका मतलब टी में से क्या कर देना है, सी को हटा देना है। आप समझ रहे हैं? तो टी को लेना है सी का नहीं लेना है, इसका मतलब वो टी माइनस सी की बात कर रहा है। और टी माइनस सी के लिए कंडीशन क्या होती है, डिफरेंस ऑफ टू सेट्स। आपने पढ़ा होगा, मेरी यूनियन इंटरसेक्शन वाली जो वीडियो थी उसका रिजल्ट है, उसका लास्ट टॉपिक है डिफरेंस ऑफ टू सेट। तो जब भी आपको टी माइनस का सी, ए माइनस बी ऐसा निकालना होता है तो क्या करना पड़ता है, टी तो लेना है लेकिन सी नहीं लेना। अब टी लेना है सी नहीं लेने का मतलब ऐसा हो सकता है ना कि टी और सी के पास कुछ ना कुछ एलिमेंट हो, तो जो देखो उसने सी लेने के लिए मना किया है, लेकिन अगर कुछ एलिमेंट कॉमन होंगे सी और टी में तो वो जो उसने सी लेने के लिए मना किया है वो टी के पास आ रहे होंगे, इसका मतलब वो कॉमन एलिमेंट तो आपको हटाना पड़ेगा क्योंकि वो तो सी के एलिमेंट है, आप समझ रहे हैं। तो इसलिए जब भी टी माइनस का सी मिलता है तो क्या करना पड़ेगा, टी में से क्या करना पड़ेगा, टी में से आपको सेपरेट करना पड़ेगा टी इंटरसेक्शन सी। तो यहाँ पर वो बोल रहा है कि एन टी माइनस का सी लेना है, तो एन टी, टी तो आपको अभी नहीं दिया लेकिन इतना तो कह रहा है ना in a group of 65 people, मतलब 65 पीपल का ग्रुप है जिसमें से 40 लाइक क्रिकेट, 40 को क्रिकेट पसंद है और 10 like both cricket and tennis. Both cricket and tennis का मतलब ये इंटरसेक्शन दे रहा है, तो एंड भी लगा हुआ है, बोथ भी लगा हुआ है, और वैसे भी प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो भी क्रिकेट भी पसंद है टेनिस भी पसंद है, तो वो तो 10 है। तो how many like, और ये रिजल्ट भी पूछ रहा है कि how many like tennis, कितने को सिर्फ टेनिस पसंद है, तो दोनों रिजल्ट पूछ रहा है, टी माइनस का सी भी और सिर्फ टी भी। टोटल आदमी कितने हैं यहाँ पर, 65 पीपल है, मतलब जो यूनिवर्स है इनका वो 65 है। उसके बाद कह रहा है 40 like cricket, N C is equal to 40 है। फिर कह रहा है and 10 like both cricket and tennis, जिसको क्रिकेट भी पसंद है और टेनिस भी पसंद है वो 10 है। तो यहाँ से देखिए ये जो पूरा का पूरा यूनिवर्स में 65 बच्चे हैं, इसका 65 आदमी है, इसका मतलब वो यूनियन में कि वो कम से कम या तो क्रिकेट खेलते होंगे या फिर टेनिस खेलते होंगे, इसका मतलब वो यहाँ पर यूनियन की कंडीशन लेके चल रहा है। तो इसको मैं अगर यूनियन मान के चलूँगा तो मेरे पास निकालना क्या है, एन टी, मतलब एन सी यूनियन टी का रिजल्ट लगा सकते हैं, एन सी प्लस का एन टी माइनस का एन सी इंटरसेक्शन टी, कोई दिक्कत है यहाँ पे। और ये 65 दिया हुआ है, एन सी 40 प्लस का एन टी तो निकालना है, माइनस का सी इंटरसेक्शन टी 10 है, तो 65 is equal to 40 और 10 में से 10 जाएगा तो 30 बचेगा, प्लस का NT, तो यहाँ पर 30 इस तरफ आके नेगेटिव, तो ये हो जाएगा NT is equal to 35। ये आपको समझ आया। तो टोटल आदमी जो टेनिस खेलते हैं वो कितने हैं, 35 है। आपको निकालना था टी माइनस का सी, क्योंकि एक रिजल्ट तो ये भी पूछ रहा है और एक रिजल्ट पूछ रहा है टी लेना है लेकिन सी नहीं लेना, तो टी माइनस का सी, इसका मतलब टी में से टी इंटरसेक्शन सी घटा देंगे तो टी कितना है 35, और 35 में से घटा देंगे टी इंटरसेक्शन सी जिसका मतलब 10, तो 35 में से 10 घटा देंगे तो रिजल्ट आ जाएगा 25। मतलब 25 पीपल वो है जो सिर्फ टेनिस खेलते हैं, क्रिकेट खेलना पसंद नहीं करते। फिर कह रहा है 8 क्वेश्चन, इन ए कमेटी, एक कमेटी में 50 पीपल स्पीक फ्रेंच, 50 आदमी वहाँ पर फ्रेंच बोलते हैं, 20 स्पीक स्पेनिश, 20 आदमी स्पेनिश बोलते हैं, and 10 speak both Spanish and French, और 10 आदमी ऐसे हैं जो स्पेनिश भी बोलते हैं और फ्रेंच भी बोलते हैं। How many speak at least one of these two language, how many speak at least one of these two language, मतलब ऐसे कितने आदमी हैं जो इनमें से कम से कम एक लैंग्वेज तो बोलते हो, one of these two language, कि इन दोनों लैंग्वेज में से कम से कम एक लैंग्वेज तो बोलते हो। इसका मतलब या तो वो स्पेनिश बोलता हो या फिर वो फ्रेंच बोलता हो। और ये कंडीशन यूनियन की है, क्योंकि यूनियन वाली कंडीशन ये कहती है कि वो या तो इसके पास हो या फिर वो इसके पास हो। उसने भी दिया हुआ है कि या तो वो स्पेनिश बोलता हो या फिर वो फ्रेंच बोलता हो, मतलब वो यूनियन वाली कंडीशन पूछ रहा है आपसे, समझ आया। तो जब यूनियन पूछ रहा है तो NF दिया हुआ है 50, NS दिया हुआ है 20, दोनों को ऐड करेंगे तो 50 और 20 70 हो जाएगा, और जो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट घटाते हैं तो 50 में से 10 घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा 60। मतलब 60 आदमी ऐसे हैं जो या तो स्पेनिश बोलते हैं या फिर फ्रेंच बोलते हैं। तो ये यूनियन आपके पास 60 आई, आपको समझ आया। तो ये रिजल्ट था 1.6 का, जहाँ पे numerical portion की वीडियो भी आपको मेरे को लगता है उम्मीद है समझ आई होगी। theoretical portion की तो कोई ज़्यादा हार्ड नहीं थी, उसमें सिर्फ फॉर्मूला ही थे 4, वो तो डायग्राम से, वेन डायग्राम से बहुत ईजी हो जाता है उनको कैपेबल करना, उनको समझ पाना। तो प्लीज़ अगर अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए मेरे चैनल को, और क्योंकि उससे मेरे को आगे और मोटिवेट मिलेगा वीडियो बनाने के लिए। और अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। और इन चीज़ को ये बताने कि अगर इनको पढ़ेंगे तो पढ़ते वक्त प्रोनाउंसिएशन जरूर करिए, क्योंकि उससे क्या होगा आपको समझ आएगा चीज़ों को, ये आप समझ रहे हैं। तो thank you.